अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पायरेंट्स, आज हम Criminology के सेक्शन टू के पार्ट वन में आ, आ चुके हैं। आज मैं आपको कवर करवाऊंगा JUVENILEdelinquency। अब JUVENILEdelinquency में उसकी डेफिनेशन, उसकी मीनिंग और उसके अलावा जुवेनाइल डेलिक्वेंट का जो बिहेवियर होता है वो किस तरह से हो, किस तरह का होता है और स्टेटस, स्टेटस ऑफेंडर कौन होते हैं, StatusOffense क्या चीज़ होती है और उसके अलावा जुवेनाइल डेलिक्वेंट और स्टेटस ऑफेंडर में क्या डिफरेंस है और उसके अलावा थोड़ी बहुत यूएस की आ, हम करंट स्टेट्स और पाकिस्तान की कुछ करंट स्टेट्स के बारे में बात करेंगे। तो आइए बगैर किसी देर के स्टार्ट करते हैं। अब आ जाता है JUVENILEdelinquency की डेफिनेशन। अब JUVENILEdelinquency क्या है? अब कोई भी इंडिविजुअल जो 18 इयर्स से कम एज का हो और वो एग्जिस्टिंग लॉज को अबाइड ना करे, उनको एक्ट ना कर पाए, जैसे कि हमारे पाकिस्तान में लॉज प्रीवेल करते हैं किसी भी चीज़ के, जैसे कि सिगरेट नोशी होती है, वो सिगरेट नोशी अंडर 18 वो स्मोकिंग नहीं कर सकते। तो इस तरह से हम इसका इस तरह से या अल्कोहल वो यूज़ नहीं कर सकते या वो ड्राइविंग नहीं कर सकते अंडर 18। तो an individual under the age of 18 failing to abide by the law, उसे हम जुवेनाइल डेलिक्वेंसी कहते हैं, या a person who does this, तो उसे हम जुवेनाइल डेलिक्वेंट बोलते हैं। अच्छा, उसके बाद एक और डेफिनेशन आ जाती है, ये हैंस आइसिंक ने बोला है कि the behaviour of a minor child that is marked by criminal activities, persistent anti social behaviour or disobedience which the child's parents are unable to control. एक ऐसा बिहेवियर हो उस बच्चे का कि एंटी सोशल हो, वो डिसओबीडेंट जो डिसओबीडेंट एक एक्ट करे बड़ों के साथ और मिसबिहेव करिए, सोसाइटी में उसका जो किरदार हो वो अकॉर्डिंग टू द नॉर्म्स ना हो और उनके जो पेरेंट्स हों वो उसे कंट्रोल ना कर पाएँ, तो हम इसे भी, इस बिहेवियर को भी जुवेनाइल डेलिक्वेंसी कहते हैं या ऐसे बिहेवियर रखने वाले को जुवेनाइल डेलिक्वेंट बोलते हैं।
तो उसके बाद ये एक आपके सामने एक पिक्चर आ रही है, एक ग्राफ, एक एक किस्म की एक इमेज दी हुई है कि juvenile delinquency is the participation of minor child. ठीक है, अंडर एटीन वो माइनर चाइल्ड होते हैं, usually between the age of ten and seventeen in illegal behaviour activity. कोई भी चीज़ अकॉर्डिंग टू the law ना हो, according to the set rules ना हो, तो हम उसे जुवेनाइल डेलिक्वेंसी कर कहते हैं। अब अंडरस्टैंडिंग किस तरह से जुवेनाइल डेलिक्वेंसी को अंडरस्टैंड किया जा सकता है, ये जो पिक्चर में दी हुई थी बात, वही बात इधर की हुई है इस स्लाइड में कि it is the participation of a minor child usually between the age of ten and seventeen in illegal behaviour or activity. कि एक ऐसी एक ऐसा बिहेवियर हो उस बच्चे का, मिसचीवियस हो, डिसोबीडेंट हो, तो हम उसे जुवेनाइल डेलिक्वेंसी बोलते हैं उस एक्टिविटी को। अब जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम बोलता है कि जुवेनाइल्स जो होते हैं, जो वो माइनर चाइल्ड्स होते हैं, वो अगर बिहेव करते हैं इस तरह से तो वो अडल्ट से डिफरेंटली जो हैं वो ट्रीट किए जाएं, उनको मुजरिम ना समझा जाए, उनको डिफरेंट तरीके से आ, समझा जाए। ये इसमें आगे हम जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम तो पढ़ेंगे इस पार्ट के इस, इस सेक्शन के पार्ट टू में, मगर ये इसका टच देना बहुत ज़रूरी था यहाँ पे कि ये जो जुवेनाइल डेलिक्वेंट्स होते हैं उनको हम डिफरेंट डिफरेंटली हम ट्रीट करना चाहिए हमें, या जो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ होती हैं उनको डिफरेंट डिफरेंटली ट्रीट करना चाहिए। तो नीचे इसने बोला है कि इसलिए वहाँ पे जो अभी तो पाकिस्तान में इतना इसकी इस तो सम एक्सटेंट हुई है, इतनी इस्टेब्लिशमेंट नहीं हुई, मगर फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ जो हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या इवन डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं, उनमें सेपरेट कोर्ट्स हैं, डिटेंशन डिटेंशन फैसिलिटीज़ हैं और डिफरेंट लॉज जो हैं, जुवेनाइल के लॉज जो हैं और उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए काम हो रहा है। अभी पाकिस्तान में हम आगे जाके पढ़ेंगे कि क्या लेक कर रहा है जुवेनाइल डेलिक्वेंसी को लेके और उसको कंट्रोल करने के लिए क्या मेजर्स लिए जा रहे हैं। मगर ये जो बात कर रहे हैं कि it is therefore the separate courts, detention facilities, rules and procedures and laws were created for juveniles with intention of their rehabilitation. अब उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए आ, ये चीज़ें कोर्ट्स और ये फैसिलिटीज़ इस्टेब्लिश की जा चुकी हैं, पाकिस्तान में हैं मगर स्टिल लेक कर रही हैं।
अच्छा, उसके बाद हम आ जाते हैं काजेज़ ऑफ JUVENILEdelinquency पे। अब काजेज़ ऑफ JUVENILEdelinquency का सबसे पहला काज जो है वो फैमिली है। फैमिली हम उसे कहते हैं कि बेसिक सोशलाइजेशन एजेंसी है। ये ऐसी फैमिली एक ऐसी चीज़ है जो बच्चा जब पैदा होता है, पैदा होने के बाद पहली हम बोलें कि एक दरसगाह है जो सोशलाइज करती है बच्चों को। अब अच्छे और बुरे का कॉन्सेप्ट भी फैमिली सिखाती है, as you know very well. और वैल्यूज़ नॉर्म्स के बारे में, सोसाइटी के जो एग्जिस्टिंग वैल्यूज़ और नॉर्म्स होते हैं उनके बारे बारे में फैमिली बताती है। अब फैमिली काज कैसे होती है JUVENILEdelinquency सी? अब सबसे पहले ब्रोकन फैमिलीज़। अब ब्रोकन फैमिलीज़ इस तरह से होती हैं कि पेरेंट्स की तलाक हो जाती है या आ, मतलब वो सेपरेट हो जाते हैं, तो वो आ, ये भी एक काज है जिससे बंदा जो छोटा बच्चा होता है, माइनर होता है, वो फ्रस्ट्रेट होता है और उसकी फ्रस्ट्रेशन में वो जुवेनाइल डेलिक्वेंट बनता है। उसके बाद सिंगल पेरेंट फैमिली। अब सिंगल पेरेंट फैमिली को लेके एक इशू आता है, वो इस तरह से सिंगल पेरेंट फैमिली के उनको अगर फादर उनको केयर टेक कर रहा है, उनका जो गार्डियन है वो अगर फादर है तो वो अब अब आ, कमाने जाता होगा और डिफरेंट जो है एक्टिविटीज़ सर्वाइवल के लिए करता होगा, तो वो आ, उसकी गैर मौजूदगी में जो बच्चा होता है वो बिगड़ सकता है, उस पर प्रॉपर जो है गवर्निंग नहीं होती, तो इस वजह से भी वो बच्चा जो है डेलिक्वेंट बनता है। या अगर इनके मदर के पास रहता है, उसके फादर की डेथ हो चुकी होती है या इनके तलाक हो चुकी होती है, डाइवोर्स हो चुकी होती है, तो उस डाइवोर्स को लेके भी वो एक माँ माँ जो होती है वो माँ एक स्पेसिफिक स्टेज तक, एक स्पेसिफिक एज तक, बारह सालों तक ज़्यादा से ज़्यादा जो है बच्चे पे कंट्रोल कर सकती है, और उसके बाद जो बच्चा होता है वो थोड़ा बहुत इंडिपेंडेंट हो ख़ुद को समझने लगता है और वो हो सकता है कि वो बैड कंपनी में आके जुवेनाइल डेलिक्वेंट बन सकता है। तो मदर भी जो है प्रॉपर जो है गवर्निंग नहीं कर पाती। अब सेपरेटेड फैमिलीज़, जैसे मैंने ब्रोकन फैमिलीज़ और सेपरेटेड फैमिलीज़ जैसे मैंने बोल दिया कि सेपरेट हो चुकी होती हैं तो प्रॉपर गवर्नेंस भी नहीं होती। अब ये होता है कि सेपरेटेड फैमिलीज़ में कि बच्चा जो होता है अगर किसी एक पे एक पे एक के पास होता है और वो सारी कंडीशंस अपने सामने देखता है तो वो भी जैसे सोसाइटी सोसाइटी के जो सेट नॉर्म्स हैं उसके मुताबिक बिहेव नहीं करता नहीं कर सका कर नहीं करता। अब उसके बाद आ जाती है कि फ्रीक्वेंट पेरेंट्स फाइट। अब पेरेंट्स फ्रीक्वेंट लड़ते रहते हैं तो वो ये बंदा बंदे में उस बच्चे में ट्रांसमिट होती हैं ये सारी चीज़ें कि उनके पेरेंट्स उनके सामने लड़ते रहे हैं और लड़ते रहते हैं, झगड़ा होता है, या जो है <clears throat> हस्बैंड जो होता है वो अपनी वाइफ को अपने बच्चे के सामने मारता रहता है, तो ये वाइफ बीटिंग जैसे हम बोलते हैं, तो वो जैसे अब उसे जब मारता है तो ये जो नफ्सियाती असर जो होता है वो उस बच्चे पे पड़ता है और वो भी जुवेनाइल डेलिक्वेंट बनता है और उसके जो बिहेवियर्स होते हैं वो डिसोबीडेंट होते हैं, फ्रस्ट्रेटेड होता है वो बंदा बंदा और वो भी जुवेनाइल Delinquency में एक अपना पार्टिसिपेट करता है। उसके बाद क्रिमिनल पेरेंट्स आ गए, अब वो क्रिमिनल्स होंगे तो ज़ाहिर ज़ाहिर सी बात है ये चीज़ें भी उसके बच्चे बच्चे तक वो ट्रांसमिट होंगी कि उसके पेरेंट्स जो क्रिमिनल्स होंगे तो ये असर उस बच्चे पे भी पड़ेगा। अब ये lack of trust and confidence, ये बहुत मेन चीज़ है फैमिली के अंदर कि एक फैमिली में कॉन्फिडेंस नहीं होता, एक फैमिली में ट्रस्ट का फुकदान होता है, लेक होता है, तो वो वो बच्चा जो है वो इस चीज़ से भी सीखता है कि उनकी जो फैमिली है नीदर मतलब उन उनके पास कोई एक कॉन्फिडेंस होता है और नहीं वो अपने बच्चे को ये कॉन्फिडेंस दे पाते हैं। अच्छा, उसके बाद जो सेकंड काज आ जाता है वो आता है इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स। अब इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आप समझ लें कि hungry man is an angry man, कि पुअर इकोनॉमिक बैकग्राउंड से एक डिप्राइव्ड सिचुएशन में रहते हैं बच्चे, वो उनके पास जो हैं उनको कम पॉकेट मनी मिलती है, उनको कम हाँ पैसे खर्च करने के लिए मिलते हैं या अपनी बेसिक नीड्स पूरी करने के लिए मिलते हैं, क्योंकि उनका फैमिली बैकग्राउंड बहुत पुअर होता है इकोनॉमिकली। तो ये बच्चे तो आसानी से क्राइम में इन्वॉल्व हो जाते हैं, ताकि जैसे कि उसके कंटेम्प्रेरी होते हैं, उसके क्लास फेलोज़ होते हैं, वो अच्छी चीज़ें खाते हैं, अच्छी चीज़ें पहनते हैं, अच्छी चीज़ें जो हैं वो यूज़ करते हैं, तो वो बंदा जो है, वो छोटा बच्चा जो है, एक माइनर जो है, वो एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में आ जाता है। तो ये इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स लीड करती है उस बच्चे को कहाँ पे क्राइम करने के लिए। तो इस तरह से भी वो जो माइनर है, वो यूथ है जो, वो JUVENILEdelinquency में पार्टिसिपेट करते हैं और जुवेनाइल डेलिक्वेंट बन जाते हैं। अच्छा, उसके बाद साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, मेंटल इलनेस हो गई, डिप्रेशन हो गया, फ्रस्ट्रेशन हो गई, एग्रेशन हो गई, हाइपर बिहेवियर हो गया, कि उसके साथ कोई मेंटल इशू हो तो वो बच्चा भी, वो माइनर भी जो है क्राइम की तरफ आसानी से राग़िब हो सकता है। तो उसके बाद सोशल प्रॉब्लम्स, अब जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हो सकती है, एज डिस्क्रिमिनेशन हो सकती है, चाइल्ड लेबर हो सकती है। अब child labour according to economic survey of Pakistan तीन से चार मिलियन जो बच्चे हैं पाकिस्तान में वो चाइल्ड लेबर का शिकार हैं। अब उसको लेके कि जैसे आप पढ़ेंगे कि इस पाकिस्तान में फ़ुटबॉल के एक्सपोर्ट पे बैन लगा था। उसका मेन रीज़न भी यही था कि उन्होंने कहा था कि आप चाइल्ड लेबर को वो कर रहे हैं, क्योंकि वो जो बॉल्स थे वो बॉल्स जो थे वो बच्चे सीते थे, तो इसको लेके भी पाकिस्तान पे कुछ टाइम के लिए बैन लगा था। तो ये सोशल प्रॉब्लम्स हैं, जेंडर को डिस्क्रिमिनेट किया किया जाता है, एज की डिस्क्रिमिनेशन होती है किसी की, तो ये सोशल प्रॉब्लम्स हैं। अभी कोई जैसे बौना सा बच्चा होता है, उस जिसकी हाइट कम होती है, उसको चिढ़ाना, उसके आ, उसके फ़ीचर्स को लेके चिढ़ाना और उसे ऑफेंड करना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये डिस्क्रिमिनेशन के ज़रमे में ज़मरे में आ जाती हैं। तो ये सोशल प्रॉब्लम्स थे। उसके बाद मॉरल प्रॉब्लम्स। अब एटिकेट्स जो हैं वो बहुत अहम होते हैं आ, किसी भी बच्चे को सिखाने के लिए कि how to treat your elders, किस तरह से उनको उनसे बिहेव करना चाहिए आपको, किस तरह से आपको उनको ट्रीट करना चाहिए। तो मोस्ट ऑफ द फैमिलीज़ अपने इश्यूज़ की वजह से या कोई कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, उस प्रॉब्लम को लेके वो जो हैं इस चीज़ पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते कि इस बच्चे को इन एटिकेट्स सिखाने की ज़रूरत है। तो इस वजह से भी ये है कि उसकी प्रॉपर गवर्नेंस ना होने की वजह से वो बच्चा Juvenile Delinquent बनता है, क्राइम्स की तरफ राग़िब होता है। अब उसके बाद पेरेंटिंग स्टाइल्स हो गए। अब पेरेंटिंग स्टाइल्स क्या हैं कि छोटी छोटी चीज़ों के लिए बच्चा माइनर मिस्टेक्स करता है, उनको उन बच्चों की इंसल्ट करते हैं, उनको मारना धाड़ना डांटना शुरू कर देते हैं। या कोई बच्चा जो है कम मार्क्स लेता है तो उसको एक ज़हनी टॉर्चर किया जाता है, उसको डिसरेस्पेक्ट किया जाता है। या कोई बच्चा जो है एक ऐसी चीज़ जो इतने ज़्यादा मैटर नहीं करती, उसको लेके उस बच्चे को जो है अगर बीट किया जाए और उस पर ट्रस्ट ना किया जाए और उससे जो है मारा जाए, उसकी उससे उसे उससे गाली गलौज किया जाए, तो वो बच्चा भी मोस्ट प्रॉबेबली क्रिमिनल बन सकता है। तो ये भी एक पेरेंटिंग स्टाइल भी जो है वो काज होता है Juvenile Delinquency का। अच्छा, इस जो है बीमारी को, इस एलिमेंट को, इस इशू को टैकल कैसे किया जाना चाहिए? आखिर जुवेनाइल जो डेलिक्वेंसी है उसको सॉल्व कैसे करना चाहिए, इस इस इशू को टैकल किस तरह से करना चाहिए? तो सबसे पहले जो है पॉजिटिव एटीट्यूड हो लाइफ के तरफ, सोसाइटी के तरफ, पेरेंट्स जो हों या एक मॉडल बिहेवियर पेरेंट्स शो करें बच्चे को लेके।
और सिबलिंग्स को लेके गवर्नमेंट को अपना रोल प्ले करना चाहिए पुअर फैमिलीज़ को सपोर्ट करने के लिए ताकि वो उनमें एहसास कमतरी ना आए और वो आ, किसी भी अनलॉफुल एक्टिविटी पे इन्वॉल्व ना हो। और पेरेंट्स जो हैं अपने बच्चों को लॉ की रिस्पेक्ट करना सिखाएं और इक्वलिटी इक्वल ट्रीटमेंट करें अपने बच्चों से। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये चार पांच चीज़ें हैं जिन पे अमल करके बच्चों को JUVENILEdelinquency से बचाया जा सकता है। अच्छा जी, उसके बाद आ जाता है हमारा इसका दूसरा पार्ट जिसे हम कहते हैं Status Offenders। अब Status Offenders क्या हैं कि एक ऐसा ऑफेंस हो जो एक सर्टेन लोगों को मना हो और ज़्यादातर जो है एक ऐसा ऑफेंस जो एक स्पेसिफिक एज को लेके एक क्राइम हो, एक आ, उसको अलाउ ना हो, मगर अगर वो स्पेसिफिक एज तक पहुंच जाते हैं उसके बाद वो क्राइम नहीं होता। दूसरी डेफिनेशन जहाँ पे आप इजीली समझ सकते हैं कि someone charged with an offence that not to be a crime if committed by an adult. वही बात कि स्पेसिफिक एज 18 इयर्स के बाद अगर वो चीज़ की जाए तो वो क्राइम नहीं होती, अगर वो माइनर्स करते हैं तो वो क्राइम हो जाती है। एक ऑफेंस क्राइम नहीं, उसे ऑफेंस बोलना चाहिए। इसे हम कहते हैं यूथ इन क्राइसिस। अब यूथ इन क्राइसिस ये Status Offense की आ, कुछ चीज़ें हैं ग्राफ में लिखी हुई कि भाग जाना घर से और स्मोक करना और जो है आ, कुछ लॉज़ को जो है वायलेट करना, ये Status Offense में आ जाती हैं। यहाँ पे थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी आपको। स्कूल स्किप करना, एक कंट्री का जो है कर्फ्यू जो है उसे वायलेट करना, अल्कोहल अंडर एज हो और अल्कोहल उसके पास हो और या वो अल्कोहल पिए तो वो भी जो है Status Offense का टाइप हो जाता है। घर से भाग जाना, अपने पेरेंट्स के कंट्रोल में ना होना, ये सारी चीज़ें जो हैं Status Offense के ज़मरे में आ जाती हैं। अब Status Offense को कैसे डील किया जाता है मुख्तलिफ स्टेट्स में।
सबसे पहले जो है for most part state goals in dealing status offender in three ways. Family को प्रिजर्व किया जाता है, पब्लिक सेफ्टी को इंश्योर किया जाता है, यूथ को रोका जाता है कम्युनिटी क्राइम करने के लिए। एक चीज़ ये होती है कि स्टेट्स जो है उन स्टेटस ऑफेंडर्स के इर्द गिर्द मौजूद लोगों को प्रिजर्व करती है, उनको उनको सेव करती है उन स्टेटस ऑफेंडर्स से। अब दूसरी बात, many states refer them children or juvenile in the need of supervision and care. काफ़ी स्टेट्स में इस तरह से होता है कि अगर कोई स्टेटस कोई बच्चा स्टेटस ऑफेंस करता है तो उसे जो है सुपरविजन में दिया जाता है। और सुपरविजन अक्सर जो होती है वो अदर देन पेरेंट्स होती है, किसी और की सुपरविजन में दिया जाता है। Some states end up in juvenile courts. अच्छा, जुवेनाइल कोर्ट्स में उनके केसेस चलते हैं। अब residential placement of offenders and community based program, अब उनकी जैसे मैंने पहले ही बात की थी, अदर देन पेरेंट्स उनको रहाया जाता है या उनको ही उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए कम्युनिटी बेस्ड प्रोग्राम्स होते हैं, उनमें उनको पार्टिसिपेट करवाया जाता है। अब ये है पेनल्टी। ये penalties state to state vary करती हैं, मगर कुछ कॉमन ये हैं कि suspending juveniles driving licence, licence को आ, एक जो है अब सस्पेंड करना, उनसे फ़ाइन भरवाना। अब तीसरी बात वही placing them with someone other than parents और कम्युनिटी बेस्ड प्रोग्राम अटेंड करने की आ, का हुक्म उन्हें सुनाना और उन्हें मजबूर करना कि वो जो हैं इन इन सारी चीज़ों को अटेंड करेंगे। करंट स्टेट्स है कि जुवेनाइल रेट्स जो हैं 2019 में कम हुए हैं, 20% तक कम हुए हैं और कहीं पे बढ़े हैं कि in New Orleans more than 95% of youth arrested. अब 95% मतलब ये है कि एक स्पेसिफिक कम्युनिटी को लेके भी इश्यूज़ हुए हैं, तो वहाँ पे 95% जो क्रिमिनल्स थे वो ब्लैक थे। और उसके बाद जो है तीसरी चीज़ है the juvenile arrest rate has gone down more than thirty percent for non violent crime in 2019। अब ये जो है वर्ल्ड वाइड है। वर्ल्ड वाइड 2019 में एक यूथ का क्राइम जो है स्टेटस ऑफेंस है वो कम हुआ है एज़ कंपेयर टू 2018 और 2017 और 2016 में तो बहुत ज़्यादा था।
तो यही था Juvenile Delinquency और StatusOffense। अगला lecture हमारा होगा जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम पे। उसमें पुलिस का, कोर्ट्स का, डिफरेंट जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनका रोल बताएंगे। वो पार्ट जो होगा एक पार्ट टू होगा सेक्शन टू का। तो स्टे ट्यून्ड, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट lecture lecture के साथ। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी हो तो you can put in the comment box और will try to have interaction with other CSPs as well, कि उनसे पूछें कि उनकी स्ट्रेटजीज़ क्या थी स्पेसिफिक सब्जेक्ट को लेके और उन्होंने किस तरह से CSS को मैनेज किया और उस, उन लोगों ने किस तरह से जो है अपना टाइम टेबल मेंटेन किया था, किस तरह से टारगेट डेली टू डेली जो था सेट किया था, इंग्लिश के जो सब्जेक्ट्स हैं उनको किस तरह से टैकल किया था और बेटर मार्क्स के लिए क्या स्ट्रेटजीज़ होनी चाहिए, वोकेब को टैकल करने के लिए क्या स्ट्रेटजीज़ देनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। हफ्ते में तकरीबन कोशिश करेंगे कि एक CSP के साथ हमारा इंटरेक्शन हो, तो हमारे साथ रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Thank you so much.